देखिए आज हम सेशन स्टार्ट करने जा रहे हैं इस सेशन में हम लोग आगे स्टार्ट करेंगे लास टाइम हमने इस स्ट्रक्चर आप जिस्ट के बारे में सीख लिया था आज हमारे उस सेशन है वो उससे आगे इसके बारे में मैंने आपको कई दो सारे एक्जामपल ही बताये थे कि अगर पंजाब की पार्टी पंजाब में माल बेखती तो से लोकल स्टेट टार्जेक्शन भी बोलते हैं या फिर वेजन स्टेट सेट पर्चेस भी कहते हैं और उस केस में आपका cjst plus hjst चार्ज किया जाता है ठीक है लेकिन पंजाब की पार्टी किसी दूसरी राज्ये माल बेखते हैं उस पर क्या चार्ज होता है इंटर स्टेट होती है उसे क्या बोलते हैं इंटर स्टेट या फिर विट्विन टू और और स्टेट और कौन सा टेक्श चार्ज होता है आई जीस्ट UTGST, UTGST की फुल फॉर्म थी Union, Territory, Goods and Service Tax. Sir, first of all, meaning of Union Territory, what is the Union Territory? इन दिनी बोलते हैं, केंदर शासित परदेश, जैसे के आप जानते हैं, इंडिया के अंदर साथ ऐसे राज्जी हैं, जिसको हमने केंदर शासित परदेश का नाम दिया, उन में से 7 स्टेट यह हैं, जैसे दमनें, नुकोबार, आइसलेंट, चंडिगार, दादर नागर, हावेली, दमनेंदू, दिल्ली, लक्षदीबार, पांडिशित, यह टोटल 7 स्टेट हैं, जिसको हमने क्या दिया है, UTGST, बोले तो, Union Territory Goods and Service, केंदर शासित परदेश बनत केंदर शासित परदेश तब बनते हैं, जब किसी स्टेट के पास अपना कुछ भी ना हो, जैसे अपनी पार्लेमेंट ना हो, जैसे अपनी कोई हाई कोड ना हो, जैसे कोई अपनी सुप्रीम कोड ना हो, दूसरे स्टेट पर डिपेंड हो, उसको हम क्या बोलते हैं, Union Territory सर दिल्ली किसे union territory सर दिल्ली के पास तो अपनी supreme court भी है दिल्ली के पास अपनी high court भी है वो decision के लिए किसी दूसरे state पर base भी नहीं है तो फिर भी सर इसको union territory में रखा क्यों है क्लियर अब यह दियान से देखेंगे कि एक word लिखा हुआ है legislature क्या लिखा हुआ है legislature जिस state के पास अपना विधान वंडल नहीं होता उसको union territory बोलते हैं लेकिन लेकिन दिल्ली और पांड़चेरी के पास दोनों चीजे हैं क्या है दोनों चीजे हैं legislature भी है और अपनी सारी facility भी है तो GST के अंदर दिल्ली और पांड़चेरी को अलग रखा है क्या रखा है अलग तो याद रखना union territory यो पांच state कवर किये गए है कौन से दमनेंड निकोबार आइसलेंड चंडिगर दादे नागया वैली दमनेंदू एल लक्षणी रखा एक एंट्री के जरीए एक एक्जामपल के जरीए बता सकते हैं बिलकुल बताऊंगा आप देखें आपर मैं दिल् तो यहां दिल्ली आ जाता है और जो टेक्स चार्ज होता है वो C G S T डिल्या है लेकिन जब दिल्ली से भाहरें बात करता हो UP तो क्या चार्ज होता है Air JST चार्ज होता हैец इस अगर मैं दिल्ली से बाहर कहा माल बेग दिता हूँ चंडी गढ़ में माल बेग दिता हूँ तो क्या चार्ज होगा क्या चार्ज होगा देखो किसके अंदर बेस ही है तो क्या चार्ज होगा नएी सरख आई जीस चार्ज होगा क्योँonn किस चेट तो अल mêmes अगर चंडी गढ़ की पार्टी चंडी गढ़ में ही माल बेग दो समय CGST पलश UTGST चार्ज होता है UTGST चार्ज होता है चंडी गड़की पार्टी अगर किसी दूसरे आज़े माल बिख दे तो IJST, सेम स्टेट में, तो CJST प्लस UT, क्योंकि वो स्टेट नहीं है, स्टेट होता है तो S लगाता है, जब स्टेट ही नहीं तो क्या लगाएगा, UT लगाएगा, कि लिए रे, अगर दिल्ली का एक्जाम पर समझो, दिल्ली की पार्टी, दिल्ली माल बेखती तो क्या लगाती है, CGST प्लस IGST, क्योंकि यूनिट टेट्री है नहीं, और जो यूनिट टेट्री होंगे, वो स्टेट कोड़ा के क्या करतेंगे, UTGST, बस, इसलिए लोग इसको CGST प्लस UTGST भी बोलते हैं, ऐसे बोल होता है, 50-50 चाल होता है, क्लियर है, चलिए, चलिए, ये बात का सेशन है, इसमें, अब GST किन पर लगता है, पहला, not in GST, अल्कोल, दारू, GST, नहीं लगता, इलेक्टिसिटी, पर GST, नहीं लगता, और पेट्रोलियम, पर GST, नहीं लगता, क्लियर है, ये चीज़े हमें पता होनी चाहिए, आगे समझ में, नहीं आए, बात का भूमिखब ब lend साजर, झाखे ऑर का बहता है, ये नहीं रमादयाटिया, आगे सम funds, ये चुझशेदmapene עमella इचेशने मपीज़े.